राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, सरसों की बुआई का जो समय है वो बिल्कुल चालू हो चुका है। 15 सितंबर की डेट आ चुकी है और 15 सितंबर से लेकर के 15 अक्टूबर तक यदि आप सरसों की बुआई कर देते हैं तो बहुत ही सही और शानदार समय किसान भाइयों सरसों की बुआई के लिए रहता है। यानी कि यदि आप अगेती सरसों की खेती करना चाहते हैं तो 15 सितंबर से लेकर के 15 अक्टूबर तक यदि आप सरसों की बुआई कर देते हैं, सही समय पर सही खादों का चयन करते हैं और किसान भाइयों अपने बीज को आप फंगीसाइड से उपचारित करते हैं तो बहुत ही अच्छी पैदावार सरसों की फसल आपको आने वाले समय में दे सकती है। तो यहाँ पर मैं सरसों की बुआई के अंदर आपको कौन-कौन से खादों की कितनी कितनी मात्रा लेनी है संपूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूँ। बीज उपचार आपको कौन सी दवाई से करना है, बीज आपको कितना लेना है, संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। यदि आप किसान भाइयों समय पर खाद नहीं डालते हैं या सही खादों का प्रबंधन आप बुआई में नहीं करते हैं तो आपकी पैदावार में कम से कम दो से लेकर तीन कुंटल तक की जो कमी है वो देखने को मिल सकती है। और यदि आपने बिल्कुल सही ढंग से बीज उपचारित किया, सही खाद डाले, सही बीज लिया, तो किसान भाइयों आपकी जो पैदावार है वो 10 कुंटल से ऊपर ही प्रति एकड़ के हिसाब से निकलेगी। 10 कुंटल से नीचे की पैदावार आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। और आपने और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से ध्यान दिया तो 12 कुंटल 13 कुंटल तक की पैदावार भी किसान भाई जो है सरसों की फसल से, सरसों की खेती से निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, आप जो इस समय पर सरसों की फसल देख पा रहे हैं आपको कैसी लग रही है, इसके बारे में भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो पहले बात कर लेते हैं कि सरसों की बुआई का सही समय क्या है। तो सरसों की बुआई का सही समय 15 सितंबर से 15 अक्टूबर तक यदि आप इसकी बुआई करते हैं तो एक उपयुक्त समय किसान भाइयों ये माना जाता है। बीज दर की बात करूं कि सरसों का हमें कितना बीज लेना चाहिए, यदि आप हाइब्रिड बीज का चयन कर रहे हैं तो किसान भाइयों एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हाइब्रिड सरसों का बीज आप लेंगे तो बिल्कुल सही और अच्छी डोज किसान भाइयों ये हमारी फसल के लिए रहती है। बात करते हैं बीज उपचार की। नया बीज लेने के बाद भी किसान भाइयों आपको मेरी राय में उसे बीज उपचारित करना चाहिए, जिससे कि हमें बिल्कुल 100% अपनी जिम्मेदारी के साथ हम इसके अंदर अपनी बुआई कर सकें। तो बीज उपचार करने के लिए आपको कार्बनडाजिम 12% और मैनकोजेब तिरसठ परसेंट में जो हमारा सॉल्यूशन आता है इसकी मात्रा 2 ग्राम प्रति 1 किलोग्राम बीज के लिए लेकर के इससे आप बीज उपचारित करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से आपका जो बीज है वो किसान भाई उपचारित हो जाएगा। अब बात करते हैं प्रति एकड़ हमें कौन-कौन से खाद कितनी कितनी मात्रा में सरसों की बुआई के अंदर उपयोग में लाने चाहिए। तो यहाँ पर किसान भाइयों आपको एक कीटनाशक का उपयोग करना है, कीटनाशक इसलिए क्योंकि किसान भाई शुरुआत में यदि हमारी फसल के अंदर कीट लग जाएंगे तो हमें इससे काफ़ी ज़्यादा हानि देखने को मिल सकती है और साथ में अन्य खाद भी हमें लेने हैं। तो पहले बताता हूं कि आपको सिंगल सुपर फास्फेट की मदद से सरसों की बुआई करनी चाहिए और सिंगल सुपर फास्फेट की मात्रा आपको लगभग 120 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप सिंगल सुपर फास्फेट लेंगे तो ये एक अच्छी डोज रहेगी आपकी सरसों की फसल के लिए। साथ में किसान भाइयों पोटास आपको लेना चाहिए और पोटास लेनी चाहिए जो म्यूरेट ऑफ वाली म्यूरेट ऑफ पोटास हमारी होती है, इसकी मात्रा किसान भाई आपको 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बुआई के समय पर लेनी चाहिए, जिससे कि किसान भाइयों हमारी जो फसल है वो शुरुआत से ही अच्छी तरीके से टिलरिंग और कल्ले बना करके चल सके। साथ में यूरिया की मात्रा आपको यहाँ पर लगभग 30 से लेके 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यूरिया की मात्रा भी किसान भाइयों लेनी चाहिए। और इन तीनों खादों को आपस में अच्छे से मिला के तब आपको इनका छिड़काव अपनी सरसों की फसल के अंदर करना चाहिए, अपने सरसों के खेत के अंदर करना चाहिए। साथ में जो आप यहाँ पर कीटनाशक लेंगे, चाहे तो आप रिजेंट का उपयोग कर सकते हैं, जो रिजेंट आता है 0.3% ग्रेनुअल में, इसकी मात्रा किसान भाइयों आप 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं, या फिर यदि आप इसे लेना नहीं चाहते तो आप कार्टेफ हाइड्रोक्लोराइड को भी ले सकते हैं और उसकी मात्रा भी 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप लेंगे तो बहुत ही शानदार आपकी पैदावार देखने को मिलेगी। तो किसान भाइयों बीज दर आपको बता दिया है और फंगीसाइड से कैसे उपचारित करना है वो बता दिया और खाद कौन कौन से डालने वो भी मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।